Hello everyone, welcome back to Asbiology. आज के इस वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं मोपअप राउंड और जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड है उसका शेड्यूल के बारे में, क्योंकि अब शेड्यूल की लास्ट डेट आने वाली है। हालांकि स्टार्ट ये तीन दिसंबर से हो गई थी, लेकिन मैं थोड़ी डिले हो गया था क्योंकि कॉलेज के अंदर वाइवा प्रैक्टिकल हमारा चल रहा था, इस वजह से मैं वीडियो टाइम पे नहीं डाल पाया। लेकिन कोई बात नहीं, अभी भी डेट बाकी है, अभी भी लास्ट डेट पे मैं रजिस्ट्रेशन करवाने की, तो आप करवा सकते हो, इसलिए मैं आपको वीडियो आज बना रहा हूँ। तो आप वीडियो को एंड तक देखना, जिसको पता है वो इस वीडियो को स्किप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जिसको नहीं पता उसके बारे उनको मैं बता रहा हूँ, वो आप वीडियो को एंड तक देखना। इसमें आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताऊंगा कि कब से मोपअप राउंड स्टार्ट है, कब से स्ट्रे वैकेंसी राउंड स्टार्ट है। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको टाइम टू टाइम पे मिलती रहे। तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं मोपअप राउंड का रजिस्ट्रेशन जो है तीन दिसंबर से ऑलरेडी स्टार्ट है और ये दस दिसंबर तक चलेंगे। शाम को पाँच बजे तक आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि फ्रेश रजिस्ट्रेशन सिर्फ मोपअप राउंड में होंगे, इसके बाद स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कोई भी फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। जिसमें आपको फीस जमा करवानी होगी पार्ट वन पार्ट टू की, वो आपको वहाँ पता चल जाएगा। जो मेरिट लिस्ट है वो ग्यारह दिसंबर को रिलीज हो जाएगी और आप सभी लोगों को पता है कि मोपअप राउंड जो है ऑफलाइन होगा और रिजल्ट इसका जो आएगा आपको वो डेंटल कॉलेज जो जयपुर है वहीं पर सब कुछ होता है। ये ऑफलाइन चीज़ें मैंने पीछे के वीडियो में भी आपको ये इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि ये होता कहाँ पे है। इसकी सीट मैट्रिक्स जो आएगी वो तेरह से तेरह दिसंबर से लेकर चौदह दिसंबर को इसकी सीट मैट्रिक्स रिलीज हो जाएगी और लास्ट डेट जो ज्वाइनिंग की रहेगी वो सोलह दिसंबर दस बजे से लेकर शाम को पाँच बजे तक यहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हो मोपअप राउंड के स्टूडेंट्स को। तो आपको जो सीट अलॉट हुई है उसमें आपको जाना होगा। सोलह दिसंबर से दस से लेकर पाँच बजे के बीच में ये टाइमिंग रहेगी। जो भी आपको कॉलेज अलॉट होगा वहाँ पर आप ज्वाइन करना है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं स्ट्रे वैकेंसी राउंड की, जो कि ऊपर आपको स्क्रीन पर सब कुछ डिटेल दिख भी रही है, लेकिन मैं आपको एक जो बड़ी बड़ी इन्फॉर्मेशन है वो बता देता हूँ, उसके अकॉर्डिंग आप अपना काम कर सकते हो। स्ट्रे वैकेंसी राउंड के बारे में डिस्कस करेंगे तो उसमें होता क्या है, स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कोई फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं होता, तो जो मोपअप राउंड तक रजिस्ट्रेशन हुए हुए होते हैं उन्हीं में से इनको सीट अलॉट होती है। तो पता चलेगा कि कितनी सीट खाली है, उसका पता चलेगा आपको सत्रह दिसंबर को। जो भी सीट खाली बचेंगी कॉलेजेस के अंदर उनको सत्रह दिसंबर को पता चल जाएगा कि इस कॉलेज में इतनी सीट खाली है, कि अपन गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए बात कर रहे हैं। और जो सीट खाली बचेगी उस पर एडमिशन जो है उन्नीस दिसंबर को सुबह नौ बजे से होगा, ठीक है। और अब बात करते हैं प्राइवेट मेडिकल कॉलेज और डेंटल कॉलेज। डेंटल कॉलेज की जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है वो कंसर्न कॉलेजेस के अंदर होगा। कंसर्न कॉलेजेस से मतलब है जिन ही कॉलेज में, जैसे मैंने पहले बताया कि जिन कॉलेजेस में सीट खाली होगी तो वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि इस कॉलेज में सीट खाली है, या फिर आप खुद पता कर लेना।
कि इस कॉलेज में सीट खाली है, तो वहाँ पर आपको वहाँ पर ज्वाइन करना है। जैसे मोपअप राउंड में आपको सीट नहीं मिली तो आपको पता चल जाएगा। तो ये जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज और डेंटल कॉलेज है वो 20 दिसंबर 2022 को यहाँ पर कंडक्ट होगी स्ट्रे वैकेंसी राउंड, और लास्ट डेट जो ज्वाइनिंग रहेगी वो 22 दिसंबर को यहाँ पर होगी। तो आपको वहाँ पर जाकर रिपोर्टिंग करनी होगी 2 बजे से पहले पहले। तो ये सारी डिटेल थी मोपअप राउंड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड के बारे में इंफॉर्मेशन थी। राजस्थान स्टेट की अपन बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो जाना कहाँ पर है, ऑफलाइन होता कहाँ पर है, वो मैंने आपको बता दिया। अगर आप पुराने सब्सक्राइबर हो तो आपको पता है कि जो आर यू एच एस का डेंटल कॉलेज है जयपुर का, उसी में यह सब कुछ ऑफलाइन चीज़ें होती हैं, ये काउंसलिंग होती है। वैसे बाकी राउंड की बात करें तो एस एम एस कॉलेज में होता है, लेकिन जो ये राउंड होंगे वो R U H S dental college of Jaipur में होते हैं। तो I hope आपको सारी चीज़ें मैंने कंफर्म कर दी है। बाकी जो जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा उनके ऊपर। थोड़ा डिले हो गया उसके लिए I am really sorry, क्योंकि मैंने आपको बताया कि प्रैक्टिकल चल रहे थे, वाइवा थे, इस वजह से थोड़ा डिले हो गया। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।